जैसिशा मित्रो स्वागत एस्ट वाश्रम में यह तोते का उपाई यदे आपने कर लिया आपने जीवन में तो ब्यापार दोड़ने लगेगा और यदे एक सीसी का उपाई कर लिया आपने तो धन में ब्रद्धी होने लगेगी और धन दोड़ के आपके पास आने लगेगा यानि कि दोनों ही उपाए ऐसे हैं एक धन से संबंदित है और एक ब्यापार से संबंदित है दोनों एक दूसरे के आप कह सकते हैं सिक्के के उलट पलट पहलू है अगर यह दो उपाए अपने जीवन में आपने कर लिए तो आप समझे कि आपका ब्यापार नहीं चल रहा है ब्यापार शुरू किया था, शुरू ही नहीं हुआ धंसे या चलता हुआ ब्यापार डूबने लगा है या कह सकते हैं कि अब धन की बहुत बड़ी समस्या हमारे जीवन में आ गई है और अब हमें अपने जीवन की दिंचरिया को पूरा करने के लिए या जीवन यापन करने के लिए भी धन की विवस्ता हम लोग स्ठीक से नहीं कर पा रहे हैं या दूसरी भासा में अपने जीवन की जो जरूरत हैं उनको पूरा करने के लिए हमें बहुत समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है दो उपाई इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ एक आपके धन को बढ़ाएंगे और एक आपके ब्यापार को दोड़ने पर मजबूर कर देंगे क्या उपाई हैं इस वीडियो को अंते तक देखेंगे और जिस प्रकार से बताया गया है करेंगे तो यह उपाई कभी खाली नहीं गए है आपको हमारा वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्चन में जाके आप हमें रादे रादे लेखें आप हमें लाइक करें फॉलो करें सब्सक्राइब करें सबसे पहले बात कर रहे हैं हम एक ऐसे उपाई की जो आपके ब्यापार में एकदम से भूम लेके आएगा या कह सकते हैं आपका व्यापार रॉकेट की तरह दोड़ने लगेगा क्या उपाई है और कब करना है ये आप ध्यान से सुनिए आपको यह उपाई बुद्वार के दिन करना है और बुद्वार के दिन ही यह उपाई किया जा सकता है इसके लावा आप किसी और दिन इस उपाई को नहीं कर सकते उपाई करते समय ये ध्यान रखें कि सुबह और साम कभी भी सुपाई को किया जा सकता है रात्री में यह उपाई नहीं किया सकता आपको इतना करना है कि बुद्वार के दिन आपके शहर में कहीं भी पक्षी मिलते हों तो वहां पर आप तोता ढूनिये जो हरा तोता होता है जिसको जनरली बोलने वाला तोता भी कहा जाता है बहुत जगे घरों में पाला जाता है उसको ऐसे तोते को या ऐसे तोतों को यानि कि एक से जादर भी आप ले सकते हैं पिंजरा सहित खरीद के लेके आईए यानि एक या एक से अधिक तोते आप ले आईए जो पक्षी होता है पैरट जिसको आप कहते हैं उसको आप ले आईए बुद्वार के दिन खरीद कर और उसको लाकर खुले इस्थान पर चले जाएए जहां पर जंगल या खुला इस्थान हो सकता है और उन तोतों को आप उस पिंजरे से मुक्त कर दीजिए बुदवार के दिन बुद्वार के दिन जब आम मुक्त करेंगे और जो तोता जो पैरेट है आपने उसको मुक्त किया है वो उलकर बहुत दूर तक जाएगा आप ध्यान रखिये कि वो जितनी दूर तक जाएगा आपका ब्यापार भी उतनी ही दूर यानि की उतनी ही स्पीड से बढ़ने लगेगा क्यूं? क्यूंकि ब्यापार को बुद्ध का कारक माना गया है और जो तोते होते हैं वो भी बुद्ध ग्रह से सम्मंद रखते हैं उन्हीं के कलर हरे रंग के होते हैं इसलिए सीधे सीधे सम्मंद इनका ब्यापार से होता है तोतों की सेवा करना या तोतों को मुक्त करना व्यापार ब्रद्धी या व्यापार को चलाने के लिए बहुत पुराना और बहुत प्राचीन उपाय है यदे आप इसको बुदवार के दिन करते हैं, तो निश्यत रूप से लाब मिलते हैं और आप इसको अपने जीवन में एक से अधिक बार वीग कर सकते हैं अब बात करते हैं दूसरे उपाई की जो आपके घर में आपके जीवन में धन सम्मंदी समस्या को दूर कर देगा। क्या उपाई हैं? आपको एक कांच की सीसी ले लेनी हैं, आप साइज अपने हिसाब से देख सकते हैं। और कांच की सीसी आपको लेनी हैं शनिवार के दिन, और शनिवार के दिन यदि आपके घर में कोई सीसी है कांच की, तो उसको साफ करके शुद कर लीजे। और उसमें सरसों का तेल भर लीजे। और सरसों का तेल भरके उसको बंद कर दीजे। और अपने आसपास एक ऐसी जगे ढूनिए जहां पर बहता हुआ जल हो बहता हुआ पानी हो कोई नदी हो गंगा मैया हो यमना मैया हो या किसी भी तरह की की नहर या इस तरीके का पानी बहता हुआ हो जो चलता हुआ पानी कहते हैं हम लोग अगर बहता हुए पानी नहीं है तो इस उपाई को नहीं कर सकते हैं कमेंट शेक्शन में ना पूछें इस उपाई को तभी कर सकते हैं जब आप बहते हुए पानी तक जा सकते हैं तो आपको जब यह उपाई करना हो तो शनिवार को यह उपाई करना है तेल उसमें कलवा यान पिष्थाई नवाज करिए और शनिदेव हमारे जीवन में आप हमेशा लाब दीजिए आपके काम तेजी से चलने लगेंगे और आपके घर में जब यह उपाए करेंगे बहुत जल्दी आपके जीवन में धन संबंदी समस्याएं शमापत होने लगेंगी यह उपाए भी उपाए किये जा सकते हैं यह उपाए कर लिए तो समझ यह आपके जीवन की बहुत बड़ी समस्याइं समप्थ होने लगेंगी और ब्यापार दोड़ने लगेगा वीडियो हमारा कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जाके आप हमें रादे रादे लगें आप हमें लाइक करें फॉलो करें सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को शेर करना ना भूलें रादे रादे